Nasa ने चाँद के लिए आधिकारिक सेलुलर प्रदाता के रूप में nokia को चुना है। फिनिश टेलको ने आर्टेमिस कार्यक्रम के हिस्से के रूप में 2022 तक चंद्रमा पर 4G LTE base station बनाने के लिए 14 डॉलर और 10 सेंट मिलियन का अनुबंध जीता, Nasa के अपने निकटतम आकाशीय पड़ोसी पर एक निरंतर मानव उपस्थिति स्थापित करने का प्रयास। इसका मतलब है कि चंद्रमा की सतह पर लगभग 4.5 अरब पृथ्वीवासियों के आने से पहले 4G coverage होगा। अमेरिकी IT समूह सिस्को के आंकड़ों के अनुसार 2018 में सिर्फ 3.9 बिलियन लोगों के पास किसी न किसी रूप में इंटरनेट का उपयोग था। कंपनी का अनुमान है कि 2023 तक, जब लूनर सेल नेटवर्क ऊपर और चल रहा होगा, दुनिया के दो तिहाई 5.3 बिलियन लोग ऑनलाइन होंगे। लेकिन सभी इंटरनेट एक्सेस समान नहीं है। 2023 में लगभग एक तिहाई इंटरनेट सक्षम मोबाइल डिवाइस 2G या 3G network से जुड़ जाएंगे। सिस्को भविष्यवाणी करता है। Nasa के अंतरिक्ष यात्रियों की तुलना में लगभग 4.5 बिलियन लोगों के पास इंटरनेट का उपयोग या धीमे मोबाइल कनेक्शन नहीं है, जिनका उपयोग चंद्र रोवर्स को वस्तुतः नियंत्रित करने और उनके कारनामों के उच्च परिभाषा वीडियो को स्ट्रीम करने के लिए किया जाएगा। Nasa ने साबित कर दिया है कि लेजर हमारे पास सबसे अच्छी तकनीकों में से एक है। तीन साल के विकास के बाद अंतरिक्ष एजेंसी और मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के शोधकर्ता चंद्रमा से सूचना प्रसारित करने के लिए लेजर का उपयोग करके अपने पहले परीक्षणों के परिणामों का अनावरण करने के लिए तैयार हैं। परीक्षण ने स्पष्ट रूप से 19.44 मेगाबिट प्रति सेकंड की अपलोड गति और पृथ्वी और चंद्रमा के बीच तीन लाख चौरासी हजार छह सौ तैंतीस किलोमीटर में 622 मेगाबिट प्रति सेकंड की डाउनलोड गति हासिल की। तेजी से ऑप्टिकल सोसाइटी ने कहा, यहाँ और अंतरिक्ष के नीले काले अनंत के बीच डेटा संचारित करने की किसी भी पारंपरिक विधि की तुलना में 19.44 मेगाबिट्स प्रति second high definition TV, movie और वीडियो चैट को स्ट्रीम करने के लिए पर्याप्त तेज से अधिक है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।